Hi everyone, कृिष्ण जन्मास्टमी 2023 कब है? तो चलिए जानते हैं हर साल बादरपद मां के कृष्ण बक्ष्टमी अस्टमी तिती को कृष्ण जन्मास्टमी का पर्व मनाया जाता है इस साल ये पर्व 7 अगर्व 2023 को है कृष्ण भक्तो द्वारा ये पर्वधूम दाम से मनाया जाता है कृष्ण जर्मास्त्मी के दिन लोग वरत रखते हैं मंदिरों को खूब सजाते हैं और मंदिर में पूजा अचना भी करते हैं जानेता है कि भगवान श्री कृष्ण का जनम मद्धे रातरी में हुआ था इसलिए कृष्ण जर्मास्त्मी की पूजा रात में ही की जाती है साथी रातरी जागरन भी होते हैं इस दिन भगवान श्रीक्रिशन के बाल सवरूप लड़ू गोपाल की पूजा की जाती है जनम के बाद लड़ू गोपाल को पंचा मृत से सनान कराया जाता है साती बाल गोपाल का शिंगार किया जाता है उन्हें सुन्दर वस्त्र बासुरी, मोरपंग, काजल, मुकुट, पाजेव जैसी चीजों से सजाये जाता है ऐसे में आये जानते हैं कि क्रिस्ट जनमास्टमी पर कैसे करें लड़ो कोपाल का शिंगार क्रिस्ट जनमास्टमी के दिन पीले, हरे, लाल, मोरपंग से बने वस्त्र, फूलों वाले वस्त्र, मीनाकारी, जर्दोरी जैसे वस्त्र, लड़ो कोपाल को पहना सकते हैं इससे काना आप पर प्रसन होंगे बांसुरी, बांसुरी काना के सबसे प्रिये वस्तु है, इसके बिना काना का श्रिंगार अधूरा माना जाता है ऐसे में क्रिष्ट जनमास्टमी के दिन आप छोटी सी बांसुरी काना के हाथों में जरूर जरूर रखें श्रीक्रिशन को मोर पंक अतिप्रिये होता है इसलिए जन्मास्त्मी के दिन उन्हें मोर मुकट जरूर पहनाए ऐसा करने से काना प्रसंद होंगे और आपकी हर मनोकामना की पूर्टी करेंगे जन्मास्त्मी पर लड्डू को पाल को मोतियों की माला या फिर वैजैनती की माला पहनाए आप चाहें तो पीले या लाल फूलों से बनी हुई माला भी पहना सकते हैं इससे श्रीक्रिशन की किरपा आप पर बनी रहेगी शिरिक्रिष्ट जन्मास्टमी के दिन बाल को पाल को माथे पर रोली और चंदन का टिका लगाएं इससे आपके जीवन में शीतलता आएगी क्रिस्ट जन्मास्टमी के दिन पूजा के समय चांदी या सोने के कड़े से लड़ू को पाल का शिंगार करें इससे जीवन में आ रही बदाएं दूर होंगी बगवाई शिरी क्रिशन की गिर्पा पाने के लिए चांदी से बने पाजेप या पायल बाल को पाल के चर्णों में जरूर पहनाएं साती कमर में कमर बन भी पहनाएं बोलो शिरी राधी क्रिशन वीडियो पसंद आए तो लाइक शियर सब्सक्राइब बाबाई जै शिरी क्रिशन